दोस्तों अमेरिका के अंदर गुगल ने एक स्पीच कैंसल कर दिये जो कि एक दलित एक्टिविस्ट ने देनी थी जो कि युएस बेस्ट ही है जिनका नाम है थेन्मौजी सुन्दराजन और यह हुआ सिर्फ उन्हीं की वज़े से जो यहां पर भी बवाल क्रेट करते हैं कि चाह रही थी कि एक दलित एक्टिविस्ट अपनी स्पीच दे गुगल के अंदर लेकिन उनको नहीं देने दी जिसके बाद में रिजाइन कर दिया तनुजा गुपता ने इसी वज़े से क्योंकि एक तरीके से वह उन्हीं की इंसल्ट है कि उन्होंने इन्वाइट किया उसी की स्पीच नहीं होने दी उनी के एंप्लोईज ने जिन्होंने कंप्लेंड कर दिती ऊपर तक कि वह या एक दलित एक्टिविस्ट कैसे स्पीच दे सकती है हमारे सामने मतलब अमेरिका के अंदर जाने के बावजूद भी ये जात पात ऊचनीच चलती है मुझे तो आया है लेकिन बहुत सी ऐसी लोन वाली एप्लिकेशन है जो कि चाइना बेस्ट है वह असानी से लोन तो हमें दे देती है लेकिन उसके बाद में दुखी करती है हैवी इंट्रस्ट लगा कि और वह इतना ही नहीं करती है आपके कॉंटेक्ट्स पर फिर मैसिज बगेरा भी भी भेजती है जिससे की औरों को भी दुखी करती है कि वह आपके कॉंटेक्ट की लिस्ट लेई लेती है जिसके बाद में आपको थोड़ा बत हरांसमेंट भी जहलना पड़ता है लेकिन इसी के साथ साथ आपका डेटा भी वह चाइना को सैंड करती है पता लग रहा है मार्च के महीने में एक शॉपी नाम की चाइनीज अप्लिकेशन थी वह अचानक से काम करना बंद कर गई इसके साथ 40 नॉन बैंकिंग फाइनेशल कंपनी जो की चाइना से बिलॉंग करती थी उनके भी लाइसेंस रद्ध किये गए है क्योंकि वह भी कुछ इसी टाइप की एक्टिविटीज कर रहे हैं कि वह डेटा इदर दर सेंड कर रहे थे तो थोड़ा बचके रहना इन लोन वाली अप्लिकेशन से हाला कि फ्रॉड बहुतों के साथ में हो रहा है इनसे भी और उपर से हरस्मेंट भी हो रही है क्योंकि आपके रिस्तदारों को कॉल करेंगे क इसने इतने का लोन ले रखा है दे नहीं रहा तो इस तरीके की चीजों से बचना है तो ऑनलाइन किसी भी अप्लिकेशन से ऐसे ही लोन मत लो दोस्तों अमेरिका का न्यू यॉर्क का पहला इस्टेट बन चुका है जहां पर राइट टू रिपेर बिल को अप्रूफ कर दि करती है ना उसके बाद में उसका एक नट आपको नहीं देंगे वो कि आप उसको खुद से रिपेर करवा लो मतलब वो प्रोड़क्ट खतम हो गया है अगर वो डेमेज हो गया वो रिपेर नहीं किया जा सकता है और इसी तरीके की पॉलिसी इंडिया के अंदर भी आनी चाह चाहिए आप 50,000 का स्टेरिंग वील ले लो वो खराब हो गया तो आप उसको रिपेर नहीं करवा सकते चाहिए लेने के एक दिन बाद क्या एक घंटे बाद खराब हो जबकि बाहर के देशों के अंदर इसको वारंटी भी मिलती है सर्विस सेंटर भी मौजूद है अब फायदा तो यह रूल इंडिया के अंदर जरूर आना चाहिए दोस्तों फास्ट चार्जिंग वाले स्मार्टफोन बहुत ज्यादा कॉमन हो चुकि है बजट सेग्मेंट के अंदर भी मिल जाते हैं चाहिए उनकी स्पीड कम ही हो लेकिन होते हो फास्ट चार्जिंग सपोर कि मतलब तुम्हें 10 मिनिट के अंदर फन चार्ज चाहिए 5 मिनिट के अंदर तुम्हारी मीटिंग चल रही है मिल चल रही है क्या हो रहा है पहले कुछ टाइम तो मिल जाता था मोबाइल भी रेस्ट कर लेता था अब तो मोबाइल को भी रेस्ट नहीं कि फटा पर चार्ड जो रहा दुबारे से खेलूंगा तेरे अंदर गेम एक टाइम वह आगा कि सिधा ट्रांसफॉर्मर से चार्ड करो फोन लगाया चार्ड चलो दोस्तों ऑस्टेलिया के अंदर गूगल के उपर एक केस चल रहा था वो केस वो हार चुका है और उसके उपर पांच लाग पंदरा हजार यूस डॉलर का लॉसूट लगाया जो की होते है अकरिबन चार करोड रुपे उन्होंने दरसल जॉन बरी लैरो जो की ऑस्टेलिया के फॉर्मर लॉमेकर और पॉलेटीशन रह चुके हैं उनका मजाक उडाया था एक कॉमेडियन ने यूट्यूब के उपर दो वीडियो डाली थी गूगल की तरफ से जो की ये दिखाती थी कि वही जॉन जो है वो करप्शन करते हैं इस तरीके का मजाक उडाया था जिसके पाद में उन्होंने गूगल को कोट में घसीट लिया था और वहां पर वो केस हार चुके हैं दोस्तों 14 जून को रेर कॉजमिक इवेंट होने वाला है पांच बज़के बाइस मिनट पर इंडियन टाइम पर बता रहा हूं जब आपको स्ट्रोबेरी मून देखने को मिलेग यह फुल मून होगा यह पर दोस्तों जाते जाते यह अप्टिकल इल्यूजन काफी जादा चल रहा है जहां पर आपको दा हीडन टाइगर ढूंड ना इस इमेज के अंदर सिर्फ एक परसंट लोगी इसको अब तक ढूंड पाया तो देखते हैं आप में से कौन इसको पसंद आते हं तो इस वीडियो को लाइक जरू करना शेर्ट भड़ और इसी तरीके कि देखने लिए चैनल को चप्सक्राइब करना और सब्सक्राइब किया तो यह आपको मालूम ने चलगए ऑना को वीडियो त consultants भी है